चाहे वो असली समंदर हो या फिर डिजिटल वर्ड का समंदर। पाइरेट्स और उनके कुंसेप्ट के बारे में हम सब जान दें। आज की वीडियो में मैं और इशेव बात करेंगे कि क्यों आप उक गेम्स को कभी पाइरेट नहीं करना चाहिए। पारिसी से सबसे बड़ा लॉस डेवलोपर्स को ही होता है। यह कहने वाली बात नहीं है कि अच्छे गेम्स बनाने में काफी समय, मैनत और कैपिटल लगता है। और गेम के लाँच के बाद जो रवेनी होता है, वो काफी मैटर करता है डेवलोपर्स के लिए, जो एक रिवार्ड के तरह होता है। और यहीं उन्हें मोटिवेट करता है और गेम्स बनाने के लिए। लेकिन जब बड़े नमर्स में उस गेम को पैरेट किया जाता है, तो डेवलोपर्स को काफी लॉस फेस करना पड़ता है। इस्पेशली तब जब जितना खर्च किया उससे भी कम अर्णिंग्स होती है। चलो बड़े डेवलोपर्स जैसे ये रॉक्स्टार गेम्स तो वैसे भी फेमास है और उनकी गेम्स खरीने वाले भी बहुत जाता है। तो पैरेसी से हुए लॉस उनके लिए जादा बड़ी बात नहीं होती। भले ही उनने मिक्स रेक्शन्स मिले गेम को लेकर बट लोग खरीदे तो सही ताकि आगे कोई बेटर गेम्स मनाने के लिए उनके पास मोटिवेशन और कैपिटल दोनों। पारेटेट गेम यूनिक कॉपीज नहीं होती। जिसका मतलब है कि अगर आपके पास गेम है तो आप उसके डेकरगनाइज कस्टमर नहीं हो। जिस वज़से जब डेवलपर्स नियो अपडेट्स, पैचेज या फिर डेल्स निकालते हैं तो उससे हम एकसेस नहीं कर पाते हैं। पास ओरिजिनल कॉपी है ही नहीं तो गेम भी ऑफिशल सर्वर से लिंक नहीं कर पाता। और इसी वज़ा से गेम में ऑल्लाइन मल्टिप्लेयर का फीचर भी नहीं मिलता। इसके टाइम तो फिर भी इंटरनेट फास्ट है पर कुछ साल पहले तक तो 15-15 दिन लग जाये करते थे 30 GB के गेम को डाउनलोड करने में। और उसके बाद ना चले तो सोचो कितना दिमाग करावोगा। अब इंटरनेट पर उसके solutions भी काम नहीं करते हैं। जिसे वाज़ा से वो गेम बस हमारा storage space लेता है और उसके लावा उसका कोई use ही नहीं। तो इससे हमारी excitement और internet दोनों एक तरह से waste ही हो जाते हैं। भी back off कर जाते हैं। इसलिए इंडिया में game development industry इतनी पीछे हैं। क्योंकि बहुत को पारिसी जैसी चीजों से होने वाली losses का डर रहता है। यह हर कोई जानता है कि internet पर हर चीज़ जनुवर नहीं होती। एक की नाम से बहुत सारे parated sites होते हैं जिनके domain name में बस एक लेटर का फरक होता है। इस बड़ेस से अगर हम google पर search करें या address डालते वक्त एक लेटर की भी गलती कर दे। तो गलट site खोलेगी जोकि दिखने में बिलकुल original जैसी ही होती। और जब हम उससे कोई file download करेंगे ना तो हमारे system में Trojan horse जैसे viruses आ सकते हैं। Usually अगर antivirus हो तो पता भी चल जाता है पर जब ना हो तो बस कुछ seconds की बात होती है और हमारे system infected हो जाता है viruses से। Corporate और technical चीज़ों के बाद आते हैं अब legal tree कियो। Similar topic पर बने पिछली वीडियो में हमने बताया था कि इंडिया में वीडियो गेम्स की paracy को लेकि कोई strict rules नहीं हैं। पर फिर भी copyright protection के अंडर अलग-अलग provision के तुरू वीडियो गेम के काफी elements को secure किया जाता है। और इन्हें break करने पर punishment में हमें heavy fine और jail तक हो सकती है। कि क्यों वीडियो गेम्स पारेट नहीं करने चाहिए। अब अंदर से सोचते हैं। हम सभी को इंसानियत के नाते सोचना चाहिए कि गेम्स पारेट करना एक करोबरी से कम नहीं है। जहां हम developer से उनकी मेहनत से बनाई हुई चीज को छीन रहे हैं। कर अगर हम भी मेहनत करके कोई artwork या फिर content बनाएं और कोई उसे ऐसे ही उठा ले बिना permission के कैसा लगेगा। तो बात कफी simple है। पैसे से खडीदी होई चीज की value free की चीज से जाधा ही होती है। ठीके गेम्स खेलने हैं तो सही way में खेलो। क्योंकि आया दिन epic games पर free games आती रहती हैं purchase के लिए और वरना दूसरे stores भी regular offers निकालते रहते हैं। अब तो prime gaming भी आ रहा है इंडिया में जो और free games offer किया करेगा। और इसके अलावा भी बहुत से ऐसे games होते हैं जो की completely free हैं खिर लें। क्योंकि वाइब।